Hello everyone, welcome to Study Point. आज हम डिस्कस करेंगे 10 मार्च 2023 के डेली करंट अफेयर्स और ये करंट अफेयर्स आपकी सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं yaoshang festival से, जो कि अभी मणिपुर में शुरू किया गया है। ये मणिपुर में मिताई, मिताई, मिताई मतलब मणिपुरी जो पीपल है, एथनिक ग्रुप, उनके द्वारा ये सेलिब्रेट कर-, किया जाता है और ये पाँच दिन तक, अ, होली के दिन से शुरू होता है और ये पाँच दिन तक ये फेस्टिवल चलता है। इसमें बहुत सारी कल्चरल और रिलीजियस एक्टिविटी कंडक्ट करवाई जाती है, जो कि पाँच दिन तक, अ, कंडक्ट करवाई जाती है। अभी बात करते हैं yaoshang festival के बारे में। ये full moon day of month of Lamda या लमटा, उस दिन से शुरू होता है। मंथ ऑफ लमटा का मतलब है फरवरी और मार्च की जो पूर्णिमा है, उस दिन से ये yaoshang festival शुरू होके पाँच दिन तक चलता है और इसको भी होली की तरह ही सेलिब्रेट किया जाता है, कलर लगाया जाता है। लेकिन कलर लगाने के साथ-साथ इसमें बहुत सारी कल्चरल और रिलीजियस एक्टिविटी भी कंडक्ट करवाई जाती है। अभी कुछ सालों से तो, अ, विलेजेस लेवल पे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी करवा, कंडक्ट करवाई जा रही है। और इस फेस्टिवल का, yaoshang festival का मेन जो फीचर है, यूनिक फीचर है, वो है थवाल चोंगबा। थवाल चोंगबा क्या है? डांसिंग इन द मूनलाइट। तो ये आपने टर्मिनोलॉजी भी याद रखनी है कि थवाल चोंगबा क्या है, एक, अ, फॉर्म ऑफ डांस है या क्या कुछ और है। इस तरह की कई बार पूरा yaoshang festival ना पूछ के उसकी टर्मिनोलॉजी, उसके बीच की जो टर्मिनोलॉजी है वो पूछी जाती है। जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा कि थवाल चोंगबा क्या है, तो ये डांसिंग इन द मूनलाइट या ए फॉर्म ऑफ डांस है जो कि मणिपुरी पीपल के द्वारा, अ, yaoshang festival में, अ, में ये डांस किया जाता है। ठीक है, तो आपने ध्यान रखना है yaoshang festival के बारे में। ये एक तो मिताई मतलब जो मणिपुरी पीपल है, एथनिक ग्रुप है, उनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। ये होली के दिन से शुरू होता है और ये पाँच दिन का फंक्शन है या फेस्टिवल है। इसमें कल्चरल और रिलीजियस एक्टिविटी कंडक्ट करवाई जाती है और ये फुल मून डे मतलब, अ, फुल मून डे पूर्णिमा के दिन से, मंथ ऑफ लमड़ा, फरवरी और मार्च की जो पूर्णिमा है उस दिन से ये शुरू किया जाता है और पाँच दिन तक चलता है। इसमें मेन फीचर क्या है फेस्टिवल का? थवाल चोंगबा, जो कि डांसिंग इन द मूनलाइट, ये आपने ध्यान रखना है। और इसमें बहुत सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी कंडक्ट करवाई जाती है। ये था yaoshang festival के बारे में। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रिंजेक्स 23। तो ये इंडिया और फ्रांस की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, जिसका भी फर्स्ट एडिशन पेंगोडे मिलिट्री स्टेशन तिरुवनंतपुरम में कंडक्ट करवाया गया। इस एक्सरसाइज का जो कंडक्ट करवाने के बाद से दोनों, अम, देशों की जो फोर्सेज है उनके बीच में इंटरऑपरेटिबिलिटी, कोऑर्डिनेशन और कॉपरेशन बढ़ जाएगा।
और दोनों देशों के बीच म्यूचुअल जो अंडरस्टैंडिंग है उसको भी बढ़ावा मिलेगा। इस फ्रिंजेक्स 2023 में इंडिया की तरफ से इंडियन इंडियन आर्मी की जो तिरुवनंतपुरम यूनिट का एक बड़ी टुकड़ी पार्टिसिपेट करेगी और फ्रांस की ओर से sixth light armoured brigade participate करेंगी फ्रिंजेक्स 2023 में। तो फ्रिंजेक्स की, की जो इस एक्सरसाइज की थीम है humanitarian assistant and disaster relief operations in contested environment. Theme क्या है? विवादित एनवायरनमेंट या विवादित क्षेत्र में ह्यूमैनिटेरियन मानवीय सहायता और डिजास्टर रिलीफ ऑपरेशन इसकी थीम है। थीम भी याद रखनी है। और ये फ्रिंजेक्स 23 किसके बीच में है? इंडिया और फ्रांस की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है। कहाँ कंडक्ट करवाई गई है? पेंगोडे मिलिट्री स्टेशन तिरुवनंतपुरम केरला में कंडक्ट करवाई गई है। ठीक है। और एक्सरसाइजेज, ट्रेनिंग एक्सरसाइज जो हमारी फ्रांस के साथ होती है, इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है। पहली है गरुड़, जो इंडियन जो एयरफोर्स है उनके साथ फ्रांस की एक्सरसाइज है ये। और फिर वरुण, ये इंडियन नेवी और फ्रांस की नेवल, ये नेवल एक्सरसाइज है फ्रांस के साथ। और एक आर्मी एक्सरसाइज है एक्सरसाइज शक्ति, ये वाई सारी वाइनियल एक्सरसाइजेज है, वाइनियल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है ये, जो कि फ्रांस और इंडियन इंडिया के बीच में कंडक्ट करवाई जाती है। ने, एक नेवल एक्सरसाइज है, एक एयरफोर्स की है और एक इंडियन आर्मी की एक्सरसाइज है, गरुड़, वरुण और एक्सरसाइज शक्ति। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Delhi airport named one of the best and cleanest airports in Asia Pacific 2022 ASQ award. ASQ है एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड, जो कि एसीआई की, एसीआई के द्वारा दिया जाता है। अभी इनने एसीआई ने के अकॉर्डिंग जो दिल्ली एयरपोर्ट है, दिल्ली एयरपोर्ट या इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको क्लीनेस्ट और best airport in Asia Pacific करार दिया है इनने। इनके अकॉर्डिंग ये सबसे क्लीनेस्ट है और बेस्ट एयरपोर्ट है। और ये जो सर्वे है ये thirty parameters, thirty performance indicators के आधार पर दिया जाता है। और इसमें अलग-अलग एलिमेंट्स के आधार पर ये सर्वे दिया जाता है, लाइक कि पैसेंजर का एक्सपीरियंस कैसा है, कस्टमर सेटिस्फाई है या नहीं है, और एयरपोर्ट पे किस तरह की सर्विस उन्हें दी गई, और उन्हें खाने पीने की किस तरह की फैसिलिटी दी गई, और, और भी बहुत सारी कि उन्हें एयरपोर्ट पे किस तरह का एक्सपीरियंस, वो उस एक्सपीरियंस से खुश है कि नहीं है, उस तरह के बहुत सारे थर्टी जो परफॉर्मेंस इंडिकेटर है उसके आधार पर ये ए एस क्यू अवार्ड दिया जाता है। तो ये जो एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड है, ये पैसेंजर सर्वे करवाया जाता है कि कस्टमर एयरपोर्ट की सर्विसेज से खुश है या नहीं है, सेटिस्फाई है या नहीं है, उसके आधार पर ये अवार्ड दिया जाता है। और ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? A C I airport council council international के द्वारा। और अभी बात करते हैं दिल्ली जो इन, जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसको ऑपरेट कौन करता है? दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के द्वारा ये ऑपरेट किया जाता है। अगर बात करें एसीआई की, एसीआई एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और जिसको 1900 जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल क्यूबेक कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके जो ऑपरेटर है या मेंबर्स हैं वो नियरली 2000 एयरपोर्ट्स को ऑपरेट करते हैं। ठीक है, एसीआई क्या है? नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी स्थापना कब हुई है? 1991 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मॉन्ट्रियल क्यूबेक कनाडा में। ठीक है, ये 2000 एयरपोर्ट्स को, 2000 के आसपास एयरपोर्ट्स को ये ऑपरेट करते हैं। तो आपने ध्यान रखना है एसीआई क्या है और एएसक्यू अवार्ड क्या है और ये किसको दिया गया है। तो ये दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट को दिया गया है। और ठीक है, बस यही है इसमें कि दिल्ली एयरपोर्ट को बेस्ट और क्लीनेस्ट एयरपोर्ट दिया गया है इन एशिया पैसिफिक में। एएसक्यू अवार्ड दिया गया है इनको एसीआई के द्वारा। तो एएसक्यू आपने ध्यान रखना है, एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी और एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल एसीआई भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है Himachal government hikes monetary award for Mahila Vikas Protsahan Puraskar. तो अभी जो मॉनेटरी या कैश प्राइज़ है उसको जो हमारे ऑनरेबल सीएम है ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू, इनने अभी इंटरनेशनल वुमेंस डे के दिन स्टेट लेवल इवेंट को प्रिसाइड किया और बहुत सारी महिलाओं को सम्मानित किया जिनका अलग अलग फील्ड में काफ़ी योगदान था, उनको सम्मानित किया। तो और साथ में ही उनने घोषणा की और साथ ही उनने अनाउंसमेंट की कि जो मॉनेटरी अवार्ड है, जो कैश प्राइज़ है, उसको उनने पाँच गुना तक बढ़ा दिया। जो पहले इक्कीस हज़ार दिया जाता था, अब उसको एक लाख कर दिया है। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो अवार्ड दिए जाते थे पाँच हज़ार, उसको पच्चीस हज़ार कर दिया है। तो बस यही है कि जो हिमाचल प्रदेश के जो सीएम है उनने अनाउंसमेंट की है कि जो महिलाओं को कैश प्राइज़ दिए जाते हैं उसमें बढ़ोतरी की है पाँच गुना तक। जो जो भी प्राइज़ महिला विकास प्रोत्साहन पुरस्कार के अंडर दिए जाते थे उसमें उनने इक्कीस हज़ार वाले प्राइज़ को एक लाख कर दिया और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पाँच हज़ार रुपये प्राइज़ मिलता था उसको पच्चीस हज़ार कर दिया है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है S S Dubey takes charge as new controller general of accounts.
सी, अभी एस एस दुबे ने सीजीए के रूप में कार्यभार संभाला है। आपने सीजीए और सीएजी के बीच कंफ्यूज नहीं होना है। सीएजी है कंट्रोलर ऑडिटर जनरल और सी सीजीए है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। तो अभी जो एस एस दुबे है इनने अट्ठाईसवें कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स के रूप में अभी चार्ज संभाला है और इससे पहले वो additional controller general of accounts रहे हैं। और सीजीए का जो मेन मुख्य काम है वो है प्रिंसिपल एडवाइज़र होता है ये अकाउंटिंग मैटर्स पे यूनियन यूनियन गवर्नमेंट को ये अकाउंटिंग अकाउंटिंग से रिलेटेड जितने भी मैटर्स हैं उसमें ये मुख्य सलाहकार रहते हैं। और जो सीजीए है ये ministry of finance government of India के अंडर काम करते हैं और सीजीए की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एक्सचेकर कंट्रोल, जो राजकोषीय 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 नियंत्रण है और इंटरनल ऑडिट से सेंट्रल गवर्नमेंट का, वो किसके रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, सीजीए की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो अभी किसने चार्ज लिया है, S S Dubey, Shri S S Dubey ji ने सीजीए के रूप में चार्ज संभाला है। तो आपने ये ध्यान रखना है, ये अट्ठाईसवें कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स है और इनका मेन मुख्य काम क्या रहता है, ये प्रिंसिपल एडवाइज़र होते हैं, एडवाइस देते हैं अकाउंटिंग मैटर्स मैटर्स पे यूनियन गवर्नमेंट को, ठीक है। और ये इंटर्न इंटरनल ऑडिट्स और एक्सचेकर कंट्रोल मतलब राजकोषीय नियंत्रण के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं सीजीए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Have a great day, bye bye.